कि वेलकम बैक दोस्तों कि आप लोग का पूर्ण स्वावत हैं आज हम लोग बैलो जी के तीस सबसे महत्पूर्ण क्वेस्टन करने वाले हैं जो कि आने वेले पॉइंट ओफ एक्जाम पॉइंट ओव्यू से आप लोग के लिए बहुत बंददगार होगा और मैंने उनका क् जोखे रीपेटेड़ पिछे कोस्टन से प्रवेस और क्वेस्टन से मैंने उठाया है जो मैंने चाहा कि आप लोग को को कि देदू पोस्ट करने चले आप लोग स्टार्ट करते हैं आज का टॉप 30 कुस्टिन वह ऑभी अनला है इसमें अपस्ञिल नीगा ठीक है थाकि है कि च्वथ से खोडugों बंद ना सकते हैं लेकिन उसका आसका रियाद अगना ब्याच्जिशज़ भर है कि तो हमलबहर क्षचन है मिट्टी की लवनता दूर करने है तो परीक्थ होता है है तो मिट्टी लवनता दूर करने के लिए परेग करता है पायराइड येवम जिपसम का ठीक है पायराइड येवम जिपसम का ओकई फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट कुस्ट्ऽन करेंगे विसाक्त ГAS की मदद से फ़सल की किलो को मारने की प्रकिरीय खालाती है तो खालाती है 来 começar fumigation ठीक है फिमिगेशन के मदद से हम लोग 25 किलो को मार सकते हैं ठीक है कि कुश्ण नम्र 3 है जै उर्वरक की रूप में किस फसल है तू एजोलार का परियोग किया जाता है तो धान का ठीक है जै उर्वरक की रूप में एजोला का परियोग किया जाता है धान के लिए ठीक है एजोला के लिए होता है दलाली फसलों में किसका उपयोग जै उ वरग के रुपता है तो राइब जिएमका ठीक है राइजोबियूंका यूज़ था दहालनी पल फसलो में जैन्व और वरग के रूप में कपास के मुख संगटंद उत्रम होता है सेल्डीन लोज कर पास के मुख संगटख थे तोता एसल यू लोज ठीक है शिक्स नमबर है खेरा रोग किस फसल से सम्बंदित है तो खेरा रोग धान से सम्बंदित है ठीक है खेरा रोग जो हता है वो धान में होता है इसलिदाता 1 नेक्स्ट ईसलिदाए त्माटर में क्या पाए जाता है तो टामाटर में लाइकोप्रीन पाए जाता है व्यू यारो भीमारी कि समधित है यह वह गंना से सम्दित है तो नाइन नमबर कपास के छोटे-छोटे रेसे कहला आते हैं तो कपास के छोटे-छोटे रेसे कहला आते हैं लीट ठीक है तो कुछिषन मदलन का एंसर होगा णार कκι इसे कहल होएं फिटतसरे आनी घेगलाा रोग कि से शंबन निखी है गेगला रोग गेहू से सम्मंदित है गुलाबी कीडा किस फसल को सबस्री जादा नुकसान पहुंचाता है तो कपास को सबस्री जादा नुकसान पहुंचाता है प्रिवियस प्रमक की प्रमक परजाती है ताल-फानसो आम इस सारा कोश्चिन हमने प्रिवियस यह से ही मुध लोग अगर कुछ नमोट फोटिन देखते हैं सरवाधिक मंड किस फ़सल में पायता है सरवाधिक मंड किसे पायाता चावल में जाता है मीठे बेंजन ने में सैकरीम का परियुग नहीं होता है क्यों कि से क्रिम गर्म करने पे नस्ट हो जाता है इसलिए मीठे में मैंने में सैकरीन का प्रयोग नहीं होता है ठीक है अब 16 है मुली के जड़ किस परकार के होती है तो मुली की जड़ होती है किस परकार के किस परकार के जड़ का किस सैकरीन का देखेंगे कुम्भी रूप जड़ का उधारन है सल्जम चल्जम का जो अकार होता है उसका रूप होता है जैसे अंदर उसका मिट्टी गंदर जो बनावाट होती है कुम्ही रूपी जर्ड जैसी होती है ठीक है कुस्च नमबर 18 है लावा मारक सेवाल कौन से है तो लारवा मारक सेवाल ओसी लेटोरिया ओसी लेटोरिया नामक जो सेवाल है वो लारवा मारक है ठीक है लारवा मारक स सभवाल कौन सा है तो ओसी ले टोड़ी या ठीक में वन सॉध सनस्थान कहा है यह तिल तो फॉप रेंद में करक्ष से सब्सक्राइब कर युद्ण संथां कहां ड़ी गंदर्य गंनगर निम्भव का एक रूख का नाम ठीक है वो एक प्रगार का निम्बू का रोग है पनामा रोग किसे समंधित है तो पनामा रोग है केला से समंधित केला का एक रोग का नाव है पनामा रोग हरित बाली रोग किस फ़सर समंधित है तो हरित बाली रोग है बाजरा से समंधित अभ से इन्डियान इंस्टेृट फॉर्टी कलचार रिसर्च कहा है इंडियान इंस्टेृट कल्चर रिसर्च बैगलारू में इस्थिद है ठीक करें आगे अलों देखे के why गे इसंड़ी दीनडल है किस केंद्रिय सोस्क छेत्र हां ऊत्यां कहां इस्तित है तो केंद्रिये सुस्क छेत्र अनुसंधान जूदपूर में इस्तित है ठीक है एक दिन वीडियो लाने वाला है उसके कलेक्षन भी कर रहा हूं सारा के अलग वीडियो में डालूंगा जो आप लोगे ब्याद मदद्दार होगी तो कुश्चिन 28 देखेंगे डाइ थेन कि अबग नासी का यह नाम है ठीक है को स्टन 29 है क्वी नीन एवं सिंकोनीन प्राप्त किया जाता है तो सिंकोनीन यो क्यों नीन प्रफ्त करता है किस से सिंखोना की छाल से ठीक है क्यों स्थाट्टी है एक टीपी का पूरा नाम है एडीनोस्थीन ट्राइफ फॉस्फेट ठीक है दोस्तों यह तहां हम राज का तीस क्यूस्ट्चन जो कि आप लोग के सामने में रखा अब लोग ऐसा लगा पसंद आया तो किलिके लाइक करें सेर करें कॉमेंट करें तो मैं चैनलों पहत सब्सक्राइब करें जिसे हमें एनर्जी मिलें धन्यबाद